Siwan में लड़की और परिवार वालों ने शादी से मना किया तो प्रेमी ने पूरे गांव को हिला डाला। नमस्कार, A1NEWS देख रहे हैं आप, मैं हूं शिवांगी। Siwan से एक अजीबोगरीब मामला सामने आया है जिसे जानकर हर कोई हैरान है। Siwan में शादी से इनकार करना एक लड़की को काफी महंगा पड़ गया, उसका अंजाम भी काफी बुरा भुगतना पड़ा। जैसे ही लड़की और उसके परिजनों ने शादी से इनकार किया, युवक ने चाकू निकाला और दहशत का माहौल कायम कर दिया। लड़की को भी चाकू मारा गया है। दरअसल Siwan जिले के भगवानपुर हाट के एक गांव के युवक से शादी करने से इनकार करने पर शुक्रवार को युवक के परिजनों ने युवती व उसकी मां को चाकू से मारकर गंभीर रूप से घायल कर दिया। यह घटना थाना क्षेत्र के ब्रह्मस्थान गांव की है। गंभीर रूप से घायल महिला तथा उनकी पुत्री को स्थानीय लोगों के द्वारा तत्काल इलाज के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में पहुंचाया। गर्दन एवं पेट में चाकू लगने से गंभीर रूप से घायल युवती की गंभीर स्थिति को देख सीएचसी के डॉक्टरों ने बेहतर इलाज के लिए उसे Siwan सदर अस्पताल रेफर कर दिया है। गांव के ही युवक लड़की को काफी चाहता था और उसे प्यार करता था। उसने शादी की बात कहा और शादी से इनकार करने पर इस घटना को अंजाम दे दिया। वहीं घायल महिला ने बताया कि गांव के ही उसके पड़ोस के एक युवक की नजर उसकी जमीन पर लगी थी। उसके परिजनों ने उसकी जमीन को हड़पने के लिए उसकी पुत्री से शादी करने का प्रस्ताव रखा था, लेकिन उन लोगों की मंशा को भांप कर उसने गांव में अपनी पुत्री की शादी करने से इनकार कर दिया। इससे नाराज होकर युवक के परिजनों ने चाकू मारकर मां बेटी को घायल कर दिया। शादी से इनकार करने पर इस वारदात के बाद आसपास के लोगों में चर्चाओं का माहौल गर्म हो गया है और गांव में दहशत का भी माहौल हो गया है। जानकारी के मुताबिक आपको बता दें कि लड़की और लड़के आपस में कभी-कभी बातचीत भी हुआ करता था और इसी को लेकर लड़का शादी की बात कर घर वालों से किया, इनकार कर देने पर इस बड़ी वारदात को अंजाम दिया। प्रशिक्षु सब इंस्पेक्टर रवि कुमार घटनास्थल पर पहुंच स्थिति का जायजा लिया। इस मामले में थानाध्यक्ष संजीव कुमार ने बताया कि घायलों की तरफ से आवेदन मिलने पर दोषियों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। बता दें कि इस घटना को लेकर ग्रामीणों में काफी आक्रोश है। ब्रह्मस्थान गांव के रहने वाले व घायल महिला के बहनोई ने बताया कि गांव के एक परिवार के लोग उनके सास पर पहले से उनकी छोटी बेटी से शादी करने का दबाव बना रहे थे। वे लोग उनके पड़ोसी भी हैं, लेकिन उन लोगों की नीयत में शादी के नाम पर जमीन हड़पना है। उन लोगों की मंशा को उसकी सास ने समझ गई, इसीलिए उन्होंने शादी से इनकार कर दिया। इससे नाराज होकर उन लोगों ने इस घटना को अंजाम दिया है। हालांकि जो भी इस घटना में घायल हुए उनका इलाज अस्पताल में चल रहा है। लोगों को जानकारी मिली तो लोग कई तरह के तरह तरह के बातें करने लगे। अब इस पूरे घटना के पीछे और भी क्या कुछ कहानी है ये पता नहीं चल सका है। बहरहाल इस खबर पर आपकी क्या राय है comment बॉक्स में जरूर बताएं।